सेनम दिच्छानी ठीक बातचीत करना या ठीक बोलना या राइट स्पीच ये सबसे पहला आता है आठ अंगलों का जो मारग है जिसको एट फोल्ड पात कहते हैं जो भगवान बुद्ध की सिक्षा का सबसे मूल है ये जो सही तरह से बोलना है बेसिकलि ये सही तरह से बोलना है क्या क्योंकि अगर साध्रान व्यक्त की बात करेंगे तो वो तो कहेगा कि मैं बिल्कुल सही तरह से बोल रहा हूं और आप सही तरह से सुन रहे हैं और सही तरह से समझ भी रहे हैं यहाँ भगवान बुद ने एक सब्द हमेंसा लगाया है सम्मा या सम्मयक या राइट या सही तो इसका मतलब कहीं कुछ गलत भी है तो जो गलत है वो नहीं करना है जो सही है वो करना है तो सही क्या है, सम्मा क्या है, सम्मयक क्या है, राइट क्या है वाचा वाणी बोलना कहना इस पीच क्या है परसल चार बातें आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखनी है सबसे पहली जो इसमें बात आती है वो आती है आपको जूट नहीं बोलना है, मिथ्या नहीं बोलना है, फॉल्स नहीं बोलना है, गलत नहीं बोलना है ये सबसे पहला इसका नियम है तो जूट बोलने के लिए आपको बिल्कुल मना किया हुआ है पहले आठ फूर्ट का जो बात है आठ हंगर किंग जो मार्ग है उसमें पहला नियम है कि आपने सही तरह से बोलना है उसमें भी पहला नियम है कि आपने जूट नहीं बोलना है फॉल्स नहीं बोलना है तो जूट बोलना होता क्या है दरसल जो बात बल्कुल सच है या तो आप उसको कहेना या जो बात जूट है आप उसको कह दे तो फिर जूट बोलना हो जाता है यानि जो बात है आपने वो ना कहके अगर कोई भी बात आपने बदल के कह दी तो फिर वो जूट में आगई मित्या में आगई, फाल्स में आगई जूट क्यों बोलता है आदमी जूट तीन कारण से बोलता है पहला राग, दूसरा देस और तीसरा मोहो और मोड़ता राग का मतलब यह है जब हमारा कोई लालच जुड़ा होता है जब हमें कुछ चीज चाहिए जैसे कहीं हम काम कर रहे हैं जूट बोल ले हैं, तो जूट बोल के हमें कोई फायदा हो रहा है, या भविस्से में कोई फायदा होने वाला है, या किसी ने कोई फायदा किया है तो हम उसका ऐसान चुका रहे हैं या हमें लगता है कि यही ठीक है जो हमने बोला है जो जूट है वही ठीक है यह बातें जूट में आती है राग में आती है तो यानि कि जब आपको कोई चीज चाहिए कोई फाइदा चाहिए कोई राग आपको हो गया आपको चाहिए तो आपने बात बदल के बोल दी वो राग के कारण आपने बात बदल दी तो जूट बोला दूसरा देस के कारण या देस के कारण या जो एनिमिटी है जो दुस्मनी है उसके कारण या आपको ये बात पसंद मगर आपने सही बात नहीं बताई क्योंकि आपको पसंद नहीं है तो आपने वो बात बदल दी जैसे आपको किसी ने ये कहा कि मैं कल अमरसर जाँगा और आपने अमरसर जाने का कहीं आपको पसंद नहीं है कि वो अमरसर जाए और आपने कह दिया कि उस व्यक्तिना कहा है कि कल वो देरादून जाएगा चुकि उसका आपको अमरसर जाना पस्न नहीं है तो आपने द्वेस के कारण कह दिया कि वो देरादून जाएगा तो आपने जूट बोत दिया द्वेस के कारण या आपको कोई जलन है या इर्सा है या कोई आप बदला लेना चायते हैं किसी भी कारण से जब आपको कोई द्वेस होता है एनिमिटी होती है दुस्मनी होती है सतुरता होती है तब आप बात को बदल देते हैं तब जूट बोलना होता है तीसरा होता है महो मूर्टा के कारण महो मूर्टा के कारण कैसे है महो जो बोलते हैं पाली के अंदर वो बोलते हैं मूर्ख बनाने को यानि कि जैसे कहते हैं महोनी सूरत है महोनी सूरत का मतलब है कि ऐसी सकल है कि वो आपको मूर्ख बना दे की या जैसे कहते हैं कि उसमें मोहु लिया, मोहु लिया का मतलब है मूर्ख बना दिया या कोई मोहिनी है, तो मोहनी का मतलब है कि ऐसी कोई स्थरी है जो आपको मूर्ख बना रही है मोहनी है तो मोहन या मोहनी या मोहो जितनी भी कारण है इनको मूर्ख बनाने वाले कारण बोला जाता है और साथ में आता है मूर्था मूर्था को बढ़ाने समय में मूर्खता ही बोलते थे तो मूर्था हो गया यानि कि ऐसा कोई कारण है कि आप हसी में मजाक में या चड़ाने के लिए या कोई मज़ा लेने के लिए या ये वही बिना किसी कारण के आप जूट बोल दें मज़े के लिए या बिना बात के भी बोल दें बिना कारण के भी तो मोहमूर्टा के कारण जूट आता है जूट का परणा बरा बरा होता है क्योंकि अगर आप जूट याद रखना पड़ेगा पहली बात जूट पकड़ा जाएगा तो उस जूट को सच करने के लिए सही करने के लिए आपको और जूट बोलेंगे तो जूट बोलने की एक चेन आरंब हो जाएगी एक जूट को बचाने के लिए तीन जूट बोलेंगे तीन जूट के लि पर आपकी मेमोरी यानि कि आपको याद रखना पड़ेगा तो आपके जो और काम है वो काम बंद हो जाएंगे आपको हर समय ये फाइल खोल के रखनी पड़ेगी ये मेमोरी हमेसा याद रखनी पड़ेगी कि आपने कितना जूट कब बोला आपने अगर जूट याद नी रहा पकड़ा गया तो आपका नुकसान होगा क्योंकि आपका विस्वास खतम हो जाएगा आप पहले क्या बोले अब क्या बोले कोई आपका यकिन करे गई नहीं जूटे व्यक्ति का जो नाम है उससे पहले पहुँचाता है यानि व्यक्ति कहीं भी जाता है और उसका जिक्र होगा तो कहेंगे अच्छा फलाना आदमी जूटा साथ में जूटा भी लगेगा तो आपकी बात का यकिनी होगा आपको कोई काम नहीं देगा तो निगा रख यानि कहते हैं तू जूटा वो कहता है जूटा होते हैं भी कहेगा कि मुझे जूट बोलने वालों से नफरत है यानि जूटे बोलने वाले को भी सच बोलने वाले ही अच्छे लगते हैं तो जूटा बोलने वाला कभी भी जूट बोलने वाले में अपनी रिस्तदारी भी नहीं करता, उनके पास भी नहीं बैटा और कहीं अगर उनके अजिकरी भी करेगा तो चार अलंकार साथ लाग कहेगा कि अरे वो साला हरामी जूटा ऐसा करके बोलेगा, इसलिए जूट बोल तो पहला जो कारण है वो संभा बाचा में वो आता है जूट नहीं बोलना मित्या फॉल्स नहीं बोलना दूसरा आता है कड़वी बात नहीं बोलना यानि कड़वी बात है तक्ती बात है या कोई जली कटी है जली भूनी बात है या कोई ऐसी बात है जो आग लगा देती है य जेंट है, या कटुक है, या तिक्त है, या तक्ती है, जुलसी हुई है, इस तरह की कोई वचन, इस तरह की कोई वाने, इस तरह की कोई बातचित, इस तरह का कुछ नहीं कहना है, आपने कोई स्पीच ऐसी नहीं देनी है, जो कडवी है, कटु है, खराब है, क्यों नहीं देन या वो कड़वाट आपके मन में पहले से ही जमी हुई होगी, उसका पौधा आपके अंदर पहले से ही जल जमा चुका होगा, कोछ छोटा सा बीज होगा, जो अंकुरित होके पेड़ बन चुका होगा, और आप जब भी कड़वी बात कहेंगे, तो सबसे पहले आप अपना च देखेंगे, या फोटो खिचवा लिजिए, या सीशे में देख लिजिए, तो आपका चहरा बलुकुल बेकार हो जाएगा, जब भी कोई व्यक्ति कड़ भी बात करता है, सबसे पहले उसका चहरे पे आती है, वो कड़वाट उसका जो चहरा है, वो बलुकुल खराब हो ज जहली हैं क्योंकि आप साथ लेके चल वह हो, 24 घंटे कड़वाट कर पेड़ आपके साथ चलता है, 24 घंटे वो नीम का, जो कड़वाट कर पेड़ है, वो 24 घंटे आपके अंदर सरीर में काम करता रहता है, तो सामने वाले को तो नुक्सान बाद में होगा, पहले आपको हो यारी प्यारी होंगी, जितने भी वहाँ लोग होंगे, वो इस बात को जानेंगे, कि ये ब्यक्ति बहुत गंदा है, बड़ा करवा है, बड़ा कटूर है, बड़ा तिक्त है, बड़ा बिटर है, ये अच्छा आदमी नहीं है, ये तो करवाहट ये करवाहट बांचता है, इस कि ये आदमी बहुत गंदा है बहुत कड़वा है बहुत बेतार बोलता है ये पूरी महफिल को पूरे समा को पूरे शमा को ये खराब कर देता है तो उसे आपको सामाजिक रूप से और गट्टिकेत रूप से बहुत जाधा नुक्सान होगा आपके मन को अच्छा लगेगा नहीं कड़वाहट ठलाने वाला गत्ती भी ये चायता है कि उसे कड़वाहट ना मिले लोग उससे मीठा बोले और जबकि वो कड़वाहट है यानि कि वो सबसे उम्मीद करता है कि सब उससे मीठा बोले और वो सबसे कड़बहट बोले इसनी है कड़बी बात हैं कटो बात हैं सम्मा वाचा में नहीं बोलनी है सम्मेक वाणी में नहीं बोलनी है तीसरी आती है चुगली करना यानि के चुगली नहीं करनी है चुगली को पाली में दूत या दूती बोलते हैं आपने सुना होगा करें अरए यह बहुत दुत है, यह बहुत दूता है, या योद लगा के गया है. अभी अभी आया था, दूत लगा गिछला गया. दूत बेसी कली पॉजटिव सब्ढ है, दूत का मतलब मेसंजर होता है कि जब हम किसी को बھیजते हैं, अपनी बात कि निकली अगर कोई negative way में दूत आ जाए, यानि कि message आए negative way में आ जाए, किसी की बुराई में आ जाए, तो उसको भी दूत बोलते हैं, फिर उसको चुगल खोरी, चुगल खोर या चुगली बोलते हैं, यानि कि चुगली करना, English में backbiting बोलते हैं, तो आपने चुगली या चुगल ख जाए, या किसी की चुगली करता है, तो कई स्थिति ऐसी होती हैं, एक तो वो अपने आपको सुपरीर बनाने के लिए, यानि कि अपने आपको अच्छा दिखाने के लिए, आपने आपको ये दिखाने के लिए, कि मैं सबसे अच्छा हूँ, या मैं सबसे अच्छी हूँ, वो औरों की बुराई करेगा या करेगी तो वो चुगली करेगी या चुगली करेगा बुराई करेगी तो इसलिए बुराई करती है कि या करता है कि देखो उसने ऐसा किया ऐसा किया ऐसा किया और सालेंट रूप से वो ये कहता या कहती है कि मैं ऐसा नहीं हूँ और चुगली करने में उनको बड़ा रस आता है अनंदाता है इसका उनको राग लग लग जाता है बीमारी लग जाती है और वो बिना चुगली करे रोटी नहीं खा सकते हैं उनके पेट में दर्द होगा जब तक वो चुगली ना करने भारत के अंदर तो ये बीमारी बहुत ज़्यादा है आदमियों में भी और और तों में तो ये कमाल की है चुगली जब तक ना कर लें जब तक एक दूसरे की बात को इधर से उधर ना कर दें तब तक वो खाना नहीं पस था चुगली करने वाला या करने वाली कभी किसी को पसंद नहीं आता दो चुगल खोर भी हो जानी कि चुगल खोर चुगल खोर आपस میں एक दूसरे को कहते हैं कि अच्छा नहीं है चुगली करते हैं। chemical चुगल खोरों का लोग फायदा भी उठाते हैं कैसे उनको अपनी बात पूरे महले में पहचानी होती है तो वो किसी चुगल खोर को कहते हैं कि ये बात ऐसे ऐसे ह और तुम किसी को कहना मत चुगली मत करना वो जानते हैं कि ये चुगली करने बिना मानेगा या नहीं या मानेगी नहीं और ये ढूल का पोल है और ये फटेगा ही फटेगा और आवास पूरे महले में जाएगी जाएगी उसका काम हो जाएगा तो चुबली करने वाले की एक अच्छी इमेज और अच्छी बात नहीं माने जाती उसका कोई यकीन नहीं करता उसका विश्वास नहीं करता उसको सच्चा नहीं माना जाता उसको अच्छा नहीं माना जाता चलिए सम्मा वाचा में या सम्मयक वाणी के अंदर या राइट स् सुले जो फिलिम है जिन लोगोंने देखी है उसमें एक है भोपाल का करेक्टर जगदीब का क्या कहते हैं हम सूर्मा भोपाली ऐसे ही थोड़ी कहते हैं लोग हमको आपने सुना होगा तो वो सूर्मा भोपाली यानि भोपाल अमध्यप्रदेश के अंदर एक सब्द चलता है बतोल बाजी का मतलब है कि दो चार पांच लोग एकटे हो जाते हैं और एक कोई बात कहता है जो बिल्कुल गप होती है दूसरे उससे भी बड़ी कप कहता है तीसरा उसका समर्थन करते हुए उससे भी बड़ी कप कहता है चौता उससे भी बड़ी कप कहता है और इस तरह स वो आपस में मनों जन करते हैं इसको बतल बाजी का सौक बोलते हैं खाली बैटे हुए हैं तो आपस में एक दूसरे करकर के करकर के गॉसिप्स बोलते हैं अंग्रेजी में बतल बाजी वहां बोलते हैं तो बाते हैं एक दूसरे की बहुत बड़ी बड़ी पेच लड़ाते हैं बातों कि यानि कि लंबी-लंबी बातां छोड़ते हैं कई बार तो ऐसी बाते होती हैं कि उनको ये बताते हुए कि ये ठीक होगी नहीं होगी कई बार तो बहुत सारे दिक्कतें भी आती हैं मतलब इतनी बड़ी बड़ी बाते हैं कप मैं बोच जाते हैं तो यहां बोला गया है कि आपने बेकार की फिजूल की बल बढ़ाना या जो ऐसी बाते हैं जो बेकार हैं जो किसी काम की नहीं हैं जो वेर्थ की बाते हैं बकवास जिनको बोलते हैं फिजूल बोलते हैं या गौसिप बोलते हैं ऐसी बातें नहीं करनी है यह चौथा नियम है जो सम्मा बाचा है जो सम्मा बाड़ी है क्यों नहीं करनी है बेसिकली ऐसी बात ऐसी बात इसलिए नहीं करी है कि जब आप खामेका कहीं गाल बजाएंगे या खामेका कहीं चौच वाजी करेंगे तो गपो वाजी करते समय व्यक्त की बात कर समय दो-चार जूट बोल जाएंगे दो-चार बात होंगी नहीं तो कालपिंग बोल जाएंगे दो-चार बात दायबाय से लगा के बोल जाएंगे दो चार बात ऐसे बोल जाएंगे जिनका ना सर होगा ना पैर होगा तो आपने खामे खाँ अपने उपर जूट बोलने की फाइल चड़ा ली आपने खामे खाँ ऐसी बात बोल दी जो हैं नहीं और वो जूटी हो गई उससे सामने वाला ये करेगा कि ये व्यक्ति भरुसेगा नहीं है ये कुछ भी बोल सकता है इसका कोई अतवार नहीं है और वो आपका कोई अतवार करेगा नहीं आपकी सोसाइटी में जच चली जाएगी आपकी निगह में चली जाएगी तो खा में खा आपने गौसिप किया गपे मारी बात किया आपने और दो चार पाँ जुट बोल दिये दो चार बार टेड़ी मड़ी बात बोल दिये आपका सारा करेक्टर खराब हो गया ये चार बातें आपने नहीं करनी है मगर चार बातें क्यों नहीं करनी है चार बातें इसलिए नहीं करनी है क्योंकि आपने सबसे आखिर में समाधी में बैठना है जहां आप समाधी के बाद में अपने मन को प्यॉरिफाई करेंगे और मन को आप पूरी तरसे सुद्ध करेंगे, परिसुद्ध करेंगे और जब तक मन सुद्ध नहीं होगा, परिसुद्ध नहीं होगा, पाप आपके हटेंगे नहीं क्योंकि पाप हटेंगे, तबी तो मन सुद्ध होगा तो पाप हटाने लिए आपको समाधी में बैटना है समाधी में बैटने लिए आपका जो चित है जो आपका मन है जो आपका माइंड है वो इकागर होना चाहिए वो इकागर होना चाहिए वो कंसंट्रेट होना चाहिए वो एक बिंदू पर होना चाहिए उसमें फाल्तु की बातें नहीं आने चाहिए अगर दायबाय की उसमें बातें आती हैं जो निगेटिव हैं या पाप वाली बातें आती हैं तो पाप वाली बातें आने से या निगेटिव बातें आने से होगा क्या कि आपका मन एकागर्चित नहीं होगा concentrate नहीं होगा, समाधी लग नहीं पाएगी और जब समाधी ही नहीं लग पाएगी तो आपके पाप कटेंगे कैसे और पाप जब कटेंगे नहीं तो पुन्य निकल के आएंगे कैसे और जब तक पाप जाएंगे नहीं पुन्य आएंगे नहीं तो आपका मन जो है वो कैसे खुसोगर आपके सरी को कैसे शांती मिलेगी यानि सारा काम जो हम कर रहे हैं वो कर रहे हैं सुख प्राप्ट करने के लिए सांती प्राप्ट करने के लिए निबान प्राप्ट करने के लिए अपने दुख काटने के लिए, दुखों को दूर करने के लिए, इसलिए चार बातें अगर यह आप नहीं करेंगे, तब आप एक स्टेप आगे जाएंगे, तब आप समाधी की तरफ बढ़ेंगे, तब आप सुख की तरफ बढ़ेंगे, तो यह जो आठ अंग हैं, उन आठ का पहला अंग है, कि आपको सही तरह से बोलना है, उसमें यह चार बातें हैं, अगले स्टेप में, अगले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा, कि इसके अलावा फिर आपने क्या क्या करना है, जो आएगा सम्यकमंत, या सम्मा कमंत, या सम्मा कमंत, या सम्मा कमंत, या सम्म टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी हैं आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकत हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैटिल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चे काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भास अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहक बने धम आपको खूब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद संगं सरेण गच्छामू संगं सरेण गच्छामू धूतियंपी बुद्धं सर्मं गच्छामू धूतियंपी बुद्धं सर्मं गच्छामू धूतियंपी धम्मं सर्मं गच्छामू धूतियंपी बंमं सर्मं गच्छामू दूतियों पी सर्णों सर्णों गच्छाम। दूतियं पी सन्यं सर्णों गच्छाम। ततियों पी बुद्धों सर्णों गच्छाम। ततियं पी बुद्धं सर्णों गच्छाम। ततियं पी धम्मं मर्सेनु गच्छाम। ततियं पी धम्मं सर्णं गच्छाम। ततियं पी संगं सेनु गच्छाम। ततियं पी संगं सर्णं गच्छाम।